Bijli Gyan channel पर दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अर्क के बारे में। अर्क तो दोस्तों जितनी भी वीडियो हैं यूट्यूब के ऊपर अर्क के बारे में, वो उसमें इतना अच्छी तरह से एक्सप्लेन नहीं किया गया है कि अर्क क्या होती है। अर्क वेल्डिंग के बारे में वीडियोस हैं और अर्क के बहुत सारे यूजेस बताए गए हैं, पर असलियत में अर्क क्या है, अर्क क्या है, इसको एक्सप्लेन नहीं किया गया है। तो आज की हमारी इस वीडियो में आपको अच्छी तरह से पता लग जाएगा कि अर्क क्या होती है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अर्क को अगर हम थ्योरेटिकली एक्सप्लेन करें तो ये क्या होता है कि हवा के अंदर हवा के अंदर इलेक्ट्रिकल चार्ज का आ जाना, इलेक्ट्रिकल चार्ज का आ जाना हवा के अंदर। और दूसरी भाषा में अगर इसको और आसान तरीके से मैं आपको बताऊं, हवा के माध्यम से इलेक्ट्रिसिटी का गुजरना। तो जैसे कि मैं आपको अब और सिंपल करके बताता हूं कि जैसे कि ये हमारी दो सौ बीस वोल्टेज है, क्या होता है कि ये और ये हमारा कंडक्टर है जिसके जरिए इलेक्ट्रिसिटी आगे बढ़ रही है, आगे जा रही है। तो जहाँ पे ये कंडक्टर हमारा ब्रेक हो गया तो अब इसके आगे जो है बिजली नहीं जाएगी। पर हाई वोल्टेज की कंडीशन में ये हम लेते हैं ग्यारह के वी, ग्यारह हज़ार वोल्टेज। ऐसा होता है कि जैसे कि ये हमारी वोल्टेज आगे जा रही है और यहाँ पे इसका थोड़ा सा ब्रेक पड़ गया, तो क्या होगा दोस्तों कि ये जो अब इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर करके दिखा रहा हूँ, पर इसमें दूरी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, एक एक इंच के करीब दूरी होनी चाहिए दोस्तों ग्यारह के वी की कंडीशन में। हाई वोल्टेज में अगर दूरी थोड़ी ज़्यादा हो, जितनी वोल्टेज बढ़ती जाएगी उस उसके ऊपर दूरी का प्रभाव जो है कम होता जाएगा। तो अब यहाँ पे क्या होगा दोस्तों कि अब इसका जो गैप है इससे थोड़ी वोल्टेज इसके अंदर जाएगी, इससे थोड़ी वोल्टेज जो है इसके अंदर चली जाएगी हवा के माध्यम से। यानी कि जो ग्यारह के वी है वो हवा को, हवा के अंदर चार्ज उसके फ्लो होने शुरू हो जाएंगे, हवा के अंदर ही चार्ज आ जाएगा। हवा कुछ कंडक्टिविटी का काम करेगी, कंडक्टर का काम करेगी हाई वोल्टेज की कंडीशन में। तो वो उसको और उस वो हमारी जो है कुछ फ्लैश के तरीके से दिखाई देती है, जिसको हम बोलते हैं अर्क। आपको अपनी रियल लाइफ में जो मैंने अभी अर्क देखी थी उसके बारे में आपको बता रहा हूँ, जिससे आपको और भी ज़्यादा एक्सप्लेन हो जाएगा। तो जैसा कि दोस्तों मैंने क्या देखा था कि ये हमारा ग्यारह के वी का फीडर है, ग्यारह के वी एच टी सप्लाई, और ये जो हमारा जियो स्विच है, मैंने पूरी तरह तरह से नहीं बताया, जितना मैंने आपको समझाना है उतना मैंने ये बनाया है। तो ये अंडरग्राउंड होके ट्रांसफार्मर में जा रही है, जो ट्रांसफार्मर ग्यारह के वी से चार सौ चालीस में कन्वर्ट इसको कर रहा है। तो हमने यहाँ पे देखना है कि जो ग्यारह के वी सप्लाई इसमें जा रही है, ये लगे हुए हैं इसके फ्यूज़, ये तीनों इसके फ्यूज़ लगे हुए हैं तीनों फेस फेस के ऊपर। तो जैसा मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है, जो मैंने देखा था प्रैक्टिकली, ये दो फ्यूज़ अच्छी तरह से लगे हुए हैं और ये जो तीसरा फ्यूज़ है ये किसी फॉल्ट की वजह से या फिर हाई लोड की वजह से ये टूट गया है, ये यहाँ से टूट गया है। और इसके बीच का जो गैप है इसकी दूरी एक इंच थी दोस्तों, जो मैंने प्रैक्टिकली देखा था, अंदाजन एक इंच की उसमें दूरी थी। तो इसके बावजूद भी, इसके फ्यूज़ के टूटने के बावजूद भी ये सर्किट चल रहा था। इसके अंदर ऐसा कुछ दिखाई दे रहा था दोस्तों, ये फ्यूज़ है, इसके अंदर ऐसे अर्क बनी हुई थी, एक लाइन जो है वो जैसे बिजली आसमान में चमक चमकती है, ऐसे एक फ्लैश दिखाई दे रही थी जो लगातार इस सर्किट में चमक रही थी और इस सर्किट को पूरा कर रही थी। तो अब दोस्तों सवाल ये आता है कि क्या वो सर्किट को अच्छी तरह से पूरा कर रही थी, क्या इसके ऊपर हम लोड चला सकते हैं? जो ये वोल्टेज यहाँ से क्रॉस हो रही है, क्या इसके ऊपर लो, लोड चलाया जा सकता है? तो दोस्तों इसका जवाब है नहीं, हम इसके ऊपर जो है लोड नहीं चला सकते हैं, ये सिर्फ नो लोड के ऊपर ही काम करती है। लोड को चलाने के लिए दोस्तों एक पथ की जरूरत पड़ती है जो कि कंडक्टर ही पूरी कर सकता है। ये जो एयर गैप है दोस्तों, इससे पूरी वोल्टेज नहीं गुजरती है, इससे वोल्टेज कम होके जाती है, क्योंकि हवा जो है वो एक कंडक्टर नहीं है, वो हाई वोल्टेज की वजह से, जैसे कि आप जानते हैं हमने अपनी पिछली वीडियो में समझाया है कि अगर वोल्टेज हाई हो जाती है तो कुछ इंसुलेटर जो हैं वो कंडक्टर में थोड़े से तब्दील हो जाते हैं, उनमें कंडक्टिविटी आ जाती है, थोड़े से कंडक्टर के गुण आ जाते हैं। तो, तो ये वही कंडीशन है दोस्तों। हाई वोल्टेज के कारण जो हवा है दोस्तों वो कुछ कुछ कंडक्टर की तरह रिएक्ट करने लग जाती है, जिसकी वजह से अर्क की जो कंडीशन है वो बनती है और हमें अर्क दिखाई देती है। तो जो ये अर्क है, जो ये हवा का एयर गैप है, ये सिर्फ इतना कंडक्टर का काम करता है कि इससे वोल्टेज गुजर सकती है, इससे करंट नहीं गुजर सकता। करंट को गुजारने के लिए हमें एक अच्छे पैथ की जरूरत पड़ती है जो सिर्फ एक कंडक्टर ही कर सकता है। इसी वजह से जो हमारा लोड है वो इस कंडीशन में, अर्क की कंडीशन में नहीं चल सकता। और दोस्तों दूसरा मैंने प्रैक्टिकली देखा है इसको छियासठ केवी के अंदर। छियासठ केवी को में जब आइसोलेटर्स उसके हटाते हैं हैंडल के जरिए, तो तकरीबन मैंने आधा फुट के करीब देखा है कि आधा फुट तक जो है अर्क उसमें पैदा होती है। दोस्तों मैं आपको अर्क को समझाना चाहूँगा ब्रेकर्स के अंदर, जो ग्यारह केवी के हमारे ब्रेकर्स होते हैं उस उनका और अर्क का क्या संबंध है और उस उसमें अर्क को कैसे कंट्रोल किया जाता है और अर्क को क्यों कंट्रोल किया जाता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वी सी बी की। वी सी बी मतलब vacuum circuit breaker. Circuit breaker में क्या होता है, वी सी बी में क्या होता है कि जब हमारे जो कनेक्टर्स होते हैं, थ्री फेज कनेक्टर्स, जब इस स्विच को ऑन या ऑफ किया जाता है तो आपको अब समझ में आ गया होगा कि बेसिकली जब ये कनेक्टर जो है एक दूसरे के नज़दीक आएंगे तो इनके बीच में अर्क पैदा होगी, यहाँ पे अर्क पैदा होगी। जब इनको ऑन या ऑफ किया जाएगा तो उस अर्क से क्या होगा कि हीट पैदा होती है, अर्क से हीट पैदा होती है। जो इन जो एक कनेक्टर्स होते हैं, जो टर्मिनल्स होते हैं, ये हीट के जरिए आप जानते होंगे कि ये कॉपर के या फिर ज़्यादातर कॉपर के ही बने होते हैं, तो ये हीट की वजह से ये हीट की वजह से मेल्ट हो जाते हैं और एक ख़राब होने लगते हैं, यानी कि घिसने लगते हैं। तो इस अर्क को इसीलिए ख़त्म करना बड़ा ज़रूरी है। तो वैक्यूम सर्किट ब्रेकर में क्या होता है दोस्तों, वैक्यूम भरा होता है, गैस भरी होती है जो, जो कि है जब इसको ऑन या ऑफ किया जाता है तो वो गैस जो है अर्क को ख़त्म कर देती है। और ऐसा ही होता है हमारा ओ सी बी में, oil circuit breaker. Oil circuit breaker में दोस्तों क्या होता है कि ऐसा ही होता है उसमें, जैसे कि ये दोनों कनेक्टर्स के अंदर जो जो एक कनेक्टर्स हैं, अगर इनमें अर्क पैदा होती है ऑन या ऑफ की कंडीशन में, जब हम इसको ऑन या ऑफ करते हैं तो अगर इसमें अर्क पैदा होगी तो जो उसमें ऑयल है, जो तेल है, वो इस अर्क को ख़त्म कर देगा। तो इसलिए जो है सर्किट ब्रेकर में ऑयल डाला जाता है या फिर उसमें वैक्यूम का प्रयोग किया जाता है। इसके बारे में आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी कि अर्क क्या चीज़ है। हमने जिस तरह इसको अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया है आपको, और कोई भी वीडियो अभी तक मैंने देखा कि यूट्यूब के ऊपर नहीं है, मैंने इसलिए ये वीडियो बनाई है। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।